जैसे कि गाइस आप लोग देख पा रहे हैं, ये मेरे मोबाइल के ऊपर वाईफाई कनेक्टेड है। ये जो वाईफाई आप लोग देख पा रहे हैं ये टीपी लिंक के जो राउटर है उसके साथ कनेक्टेड है। तो अगर आप अपने राउटर के अंदर किसी भी मोबाइल को ब्लॉक करना चाहते हैं, मतलब मानो आपने किसी को अपने वाईफाई शेयर किए हैं और आप चाहते हैं आपके वाईफाई पासवर्ड चेंज किए बिना उसको आप ब्लॉक करवाओ, मतलब जो आपके वाईफाई कनेक्ट करके रखे हैं उसको आप कल आके ब्लॉक करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए मैं आपको ले चलूंगा प्ले स्टोर के ऊपर। एंड प्ले स्टोर के ऊपर जैसे हम लोग आएंगे, ये देखिए टीपी लिंक थ्रेटर करके एक एप्लीकेशन आएंगे। एंड ये जो है बेसिकली ये टीपी लिंक का खुद का कंपनी का ये एप्लीकेशन है, यहाँ पर देख लेना है। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है एंड आपके जो वाईफाई है टीपी लिंक के राउटर के साथ आपके वाईफाई कनेक्टेड होना चाहिए। उसके बाद सिंपली आप ओपन बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद जैसे गाइस आप लोग ओपन बटन के ऊपर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर लॉगिन करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको सिंपली यहाँ पर इस नाम के ऊपर आपको टैप कर देना है। जैसे गाइस आप लोग इसके ऊपर टैप करके देते हैं, यहाँ पर ना आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आएंगे। अब देखिए एक चीज मैं आपको शेयर करना चाहूंगा, हमारे केस में हमारा वाईफाई का नाम ये है एंड ये जो है नाम और ये जो है ये पासवर्ड है। अगर हम चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को देख भी सकते हैं। और दूसरी चीज यहाँ पर ना आप लोग देखोगे स्टेटस, मतलब आपके इंटरनेट कनेक्टेड है और ये राउटर के साथ कनेक्टेड है और राउटर तीन क्लाइंट यानी तीन मोबाइल कंप्यूटर जो भी है उस डिवाइस के साथ कनेक्टेड है। तो आपको सिंपली ये क्लाइंट्स के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने सारे I P address को हाइड करके रखा हुआ है। अब देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, मानो आप ये जो डिवाइस है इसके ऊपर आप ब्लॉक लगाना चाहते हैं, मतलब ये जो बंदा है आप चाहते हैं इसको आप इंटरनेट ना दो, वो यूज ना कर पाए, लेकिन आप पासवर्ड नहीं चेंज करोगे, तो इसके नाम के ऊपर आपको सिंपली टैप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टैप कर देते हैं, यहाँ पर नीचे की तरफ आपको ब्लॉक करके रह जाएंगे, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। मैंने ना यहाँ पर I P address वगैरह हाइड करके रखा हुआ है। तो ये सारी चीज कंप्लीट होते ही यहाँ पर ब्लॉक कर देना है। अब जैसे ब्लॉक कर देते हैं तो ये बंदा बेसिकली आपके वाईफाई को यूज नहीं कर पाएंगे। तो आप ना इसको दोबारा अनब्लॉक भी कर सकते हैं। और इस चैनल के ऊपर जितने भी वीडियो आपको मिलेंगे छोटे से छोटे वीडियो के अंदर नीट एंड क्लीन काम के चीज रहेंगे जो आपके डेली डिजिटल टेक्नोलॉजी लाइफ के लिए काम पे आए। मेक श्योर गाइस हमें मोटिवेट करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।